AWANEESH TUTORIAL BRAND channel में एक बार आपका फिर से स्वागत है। देखिए, जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे होंगे कि AGTA LATEST UPDATE, जाने क्या हुआ, कब तक डाटा और कब तक विज्ञापन। मामला जो है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग प्रयागराज से लेकर यूपी ट्रिपल एस सी ने उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग लखनऊ तक ये मामला सिमट नहीं रहा है। हालांकि आज की जो न्यूज़ है उसके अनुसार जो है कृषि प्रतियोगी छात्रों ने, जो उसके सक्रिय सदस्य थे, आज वो लोग जो है आयोग के अधिकारियों से मुलाकात की और सभी बिंदुओं पर जानकारी भी ली और जो उनकी टेलीफोनिक वार्ता हुई उसमें ये सभी बातें स्पष्ट होकर सामने आई कि पहली बात तो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को 34,196 व उस याचिका से संबद्ध सर्वोच्च न्यायालय के सभी रिस्पोंडेंट याचियों का सर्टिफाइड डाटा की हार्ड कॉपी जो है उसको UP triple S C means Uttar Pradesh अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को भेजने की मांग की गई है और यह लेटर उत्तर प्रदेश के लोक सेवा आयोग को प्राप्त भी हो चुका है। ठीक है, इसकी जानकारी ली गई। दूसरा जो है, आयोग में त्योहारों की छुट्टी व कंप्यूटर विभाग के कई कर्मचारियों के 3 दिन की छुट्टी पर होने के कारण AGTA का कार्य जो था वो स्टार्ट नहीं हुआ। सोमवार को सभी की छुट्टी से वापस आते ही लोक सेवा आयोग जो भी कृषि प्रतियोगी छात्रों की समस्याओं से संबंधित मीन्स AGTA के डाटा पर कार्य शुरू कर देगा, ऐसा जो प्रतियोगी छात्रों का है वो कहना है। और तीसरी बात ये निकल कर आई कि जो कृषि प्रतियोगी छात्रों में प्रमुख थे उन लोगों ने कहा कि दिनांक 11 सितंबर से कार्य शुरू, शुरू होने के एक सप्ताह तक सभी कृषि छात्र जो है इंतजार करेंगे डाटा पहुंचने का, कि प्रयागराज से मीन्स यूपीपीएससी से यूपीपीएससी प्रयागराज से डाटा जो है यूपी ट्रिपल एस सी पहुंचने का इंतजार 11 सितंबर तक वो लोग करेंगे।
ग्यारह सितंबर मैंने से कार्य शुरू होने के एक सप्ताह, तो मतलब कह दीजिए कि अट्ठारह अट्ठारह सितंबर तक इन लोगों ने कहा है कि हम इंतज़ार करेंगे कि हमारा डाटा वहाँ पहुँच जाए। और यदि इस समय के अंदर डाटा नहीं पहुँचता है यूपी ट्रिपल एस सी, तो कृषि प्रतियोगी छात्रों ने कहा है कि हम उग्र रूप लेंगे, अर्थात आयोग पर धरना प्रदर्शन करने के लिए जितने भी कृषि प्रतियोगी छात्र हैं वो बाध्य होंगे। और सभी कृषि प्रतियोगी छात्रों का जो कहना है उनके अनुसार यही है कि उनका उद्देश्य ये है कि 24 सितंबर तक यूपी ट्रिपल एस सी को रिस्पोंडेंट का सर्टिफाइड डाटा की जो हार्ड कॉपी है वो भिजवाना रहेगा, जिससे आयोग मुख्य सेविका की परीक्षा के बाद AGTA के विज्ञापन पर कार्य शुरू कर दे और हर हाल में अक्टूबर माह का जो आए, अक्टूबर माह में कृषि प्राविधिक सहायक भर्ती 3446 का विज्ञापन जारी हो सके। तो ये रही लेटेस्ट अपडेट। मिस दो तीन बातें हुई हैं जो कृषि प्रतियोगी छात्रों का कहना है। पहली बात तो यूपी ट्रिपल एस सी से जो इकतीस हज़ार चौंतीस हज़ार एक सौ छियानवे व उसे आज कैसे संबंध सर्वोच्च न्यायालय के सभी रिस्पोंडेंट याचियों का जो सर्टिफाइड डाटा मांगने का पत्र था वो यूपी पीएससी को पहुंच गया है, ये तो कंफर्म है। दूसरी बात, चूँकि यूपी पीएससी मीन्स उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में जो तीन दिन की छुट्टी है, तो इस छुट्टी के कारण सोमवार से जो माने वार्ता हुई, सोमवार से इस प्रकार चालू हो जाएगा, ये कंफर्म हुआ। मीन्स 11 सितंबर से एक सप्ताह का मौका इन लोगों ने दिया है कि 11 सप मैंने सितंबर के बाद जो है एक सप्ताह मीन्स 18 सितंबर तक हर हाल में डाटा जो है यूपी ट्रिपल एस सी को पहुंच जाए। यदि नहीं पहुंचता है तो ये लोग, इन्होंने कहा है कि हम आयोग पर मीन्स उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग प्रयागराज पर धरना प्रदर्शन करने को बाध्य होंगे। और सभी कृषि प्रतियोगी छात्रों का एक ही उद्देश्य है कि चाहे जैसे मुख्य सेविका की परीक्षा के जस्ट उपरांत जो है इनका जो है AGTA पर के विज्ञापन पर कार्य चालू हो जाए, जिससे AGTA का विज्ञापन हर हाल में अक्टूबर तक माने अक्टूबर के शुरुआत में आ जाए। बस इतनी सी बात थी। प्लीज़ यदि वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, दोस्तों तक शेयर करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Okay, thank you.